Good morning students. In our today's class we will explain the N.C.E.R.T question answer of lesson 1 of 8 class, How the Camel Got His Hump. It is written by Rudyard Kipling. चलिए आज की क्लास को हम स्टार्ट करते हैं और प्रयास करेंगे कि आपको आपके आज के क्वेश्चन आंसर अच्छी वे से समझ में आ जाएं। Today's first question is that comprehensive check 1, what task do you think, task means कार्य, do you think were assigned, assigned माने सौंपना, to the dog and the ox, dog और ऑक्स को कौन से कार्य सौंपे गए? डू यू, आप क्या सोचते हो कौन से कार्य डॉग और ऑक्स को सौंपे गए थे करने के लिए? Answer, the dog was assigned the task of fetching and carrying sticks. जो डॉग था उसको लकड़ियाँ, स्टिक्स लकड़ियाँ लाने और ले जाने का कार्य सौंपा गया। While the ox was assigned the task of ploughing, ploughing, जबकि जो ऑक्स था उस ऑक्स को प्लाविंग, प्लाविंग मीन्स हल चलाना, खेतों में हल चलाने का कार्य सौंपा गया। Second question, why did the camel live in the middle of the desert? Why did the camel live in the middle of the desert? वो ऊंट डेजर्ट के मध्य क्यों रहता था? क्या रीजन था उस ऊंट के वो डेजर्ट के उस रेगिस्तान के बीच में रहता था? क्या रीजन था उसके पीछे? Answer, the camel lived in the middle of the desert. Camel रहता था in the middle of the desert, उस रेगिस्तान के बीच में। बिकॉज क्योंकि it did not want to work, क्योंकि ये ऊँट काम नहीं करना चाहता था। इट एट स्टिक्स, ये छड़ियाँ, थॉर्न्स कांटे, एंड प्रिकल्स झाड़ियाँ ये खाता था। एंड व्हेन एनीबॉडी, और जब कोई भी स्पोक टू इट, जब भी कोई भी उस कैमल से बोलता था, it said hump and nothing more, वो केवल हम्प कहता था, इससे ज़्यादा कुछ नहीं कहता था। Third question, what made the dog, the horse and the ox were angry? किस चीज़ ने घोड़े को, ऑक्स को और डॉग को क्रोधित कर दिया? ऐसा क्या हुआ जिसके कारण डॉग, हॉर्स और ऑक्स क्या हो गए, क्रोधित हो गए? Answer, the man told the dog, आदमी ने कुत्ते को बताया, कुत्ते को, हॉर्स को एंड ऑक्स को, क्योंकि पहले एनिमल्स आदमियों के लिए कार्य करते थे। The man told the dogs, dog, horse और ऑक्स को बताया that since the camel can't work, क्योंकि जो कैमल है वो कार्य नहीं कर सकता है, he would leave it alone, वो अकेला इसको छोड़ देगा। And the three of them, और जो उसने कार्य छोड़ा है, and the three of them would have to work double time to make up the work not done by the camel. जो कार्य उस कैमल द्वारा नहीं किया गया है उस कार्य की भरपाई करने के लिए इन तीनों को, मीन्स हॉर्स को, ऑक्स को और डॉग को डबल टाइम करना पड़ेगा, डबल मेहनत करनी पड़ेगी उस कार्य को पूरा करने के लिए, क्योंकि ऊँट ने कार्य नहीं किया है। ऐसा सुनकर this, this made the three of them very angry. इससे उन तीनों को क्रोध आ गया, वे तीनों क्रोधित हो गए। Fourth question, how did the jinn know the horse was complaining against the camel? जिन को कैसे पता चला कि जो हॉर्स है वो कैमल की शिकायत कर रहा है, उस ऊँट की शिकायत कर रहा है, कैसे पता चला? आंसर, the जिन न्यू, वो जिन जानता था that the horse was complaining against the camel, वो कैमल की शिकायत कर रहा है, because क्योंकि he was in the in charge of all desert, वो पूरे रेगिस्तान का इंचार्ज था। About everything happening in relation to his desert, और वो सब कुछ जानता था, हर घटनाओं से वो वाकिफ था, जो भी घटनाएँ उस डेजर्ट में होती थी, इसलिए वो पहचान गया कि जो हॉर्स है वो उस घोड़े की शिकायत कर रहा है। Fifth question, the camel was looking at his own reflection in the pool. जो कैमल था वो कैमल अपनी परछाई देख रहा था एक पूल में, एक पूल में वो कैमल अपनी परछाई देख रहा था। What does it suggest to you, ये आपको क्या सजेस्ट करता है, क्या बताता है अबाउट the camel, camel के बारे में क्या बताता है जब वो अपनी परछाई को उस पानी में देख रहा था। Answer, the camel's looking at his own reflection, जो अपने खुद की परछाई को उस पूल में देख रहा था, उस पूल के पानी में, तालाब के पानी में देख रहा था, शोज ये दिखाता है that he was proud of his appearance, कि उसे अपनी आकृति पर, अपीयरेंस पर बहुत ज़्यादा गर्व था। स्पेशली his back, विशेष तौर पर उसकी जो पीठ थी उसको, उस पर बहुत ज़्यादा गर्व था। ही लाइक्ड एडमायरिंग हिमसेल्फ, वो अपनी प्रशंसा करना बहुत पसंद किया करता था। Question number six, the camel said hump, camel ने हम्प कहा, हम्प वर्ड यूज किया रैपिडली, बार बार वो हम्प वर्ड यूज करता था। How did it affect him, उस वर्ड का उसके ऊपर क्या प्रभाव पड़ा, क्या हुआ उसके साथ जब उसने हम्प वर्ड यूज किया अंत में, तो उसके साथ क्या हुआ? Answer, when the camel said hump, जब कैमल ने हम्प कहा, जब उस ऊँट ने हम्प वर्ड यूज किया, रैपिडली, बार बार, डिस्पाइट the जिन वार्निंग, जिन ने उसको वार्निंग भी दी थी कि आप इस वर्ड का यूज मत करो, उसके बावजूद भी उसने हम्प वर्ड यूज किया। उसके बाद क्या हुआ, his back puffed up into a big hump, उसकी जो पीठ थी उस पीठ के ऊपर एक बड़ा हम्प बन गया। हम्प मीन्स एक ऊंचा सा टीला, एक टीला सा बन गया, एक उभरा हुआ स्थान बन गया। Question number seven, what according to the jinn, जिन के अनुसार क्या was the use of the hump, उस हम्प का क्या फायदा था, क्या यूज था जिन के अनुसार। जो ऊँट के ऊपर जो उभरा हुआ पीठ पर कोई चीज बन गई थी उसका क्या फायदा था जिन के according. The jinn assured the camel, जिन ने कैमल को दिलासा दिलाई, that his hump would not create a problem for him, उसका जो हम्प जो ये बन गया है वो उसके लिए कभी भी कोई समस्या पैदा नहीं करेगा। वाइल वर्किंग, जब वो कार्य करेगा उस कार्य में वो बिल्कुल भी रुकावट नहीं डालेगा। Since the camel said, since the camel had skipped work, क्योंकि कैमल ने काम को स्किप कर दिया था, मतलब उस काम को छोड़ दिया था फॉर थ्री डेज, क्योंकि तीन दिनों तक कैमल ने काम को छोड़ दिया था, नहीं किया था। He could live on his hump, वो अपने हम्प पर जिंदा रह सकता था। And able to, would be able to work for three days without eating, और बिना खाए पिए वो तीन दिन तक रह सकता था और कार्य कर सकता था, क्योंकि उसने तीन दिन तक कार्य नहीं किया था इसलिए तीन दिन तक वो बिना खाए पिए रह सकता था। This means, इसका ये अर्थ था, that the hump वो, जो ये हम्प था, काइंड ऑफ फूड रिजर्व, कि वो उसका जो हम्प था उस हम्प में वो भोजन स्टोर कर सकता था। वो एक, एक तरह से उसका रिजर्व स्थान था जहाँ पे वो भोजन को इकट्ठा कर सकता था। Question number eight, he has never yet learn to behave, उसने अभी तक ये नहीं सीखा था बिहेव करना, व्यवहार करना। In the light of this, इसके संदर्भ में क्या कहना चाहता है। What is the writer's opinion about the camel, camel के बारे में राइटर की क्या विचारधारा है, क्या मानता है राइटर उस कैमल के बारे में, क्या सोचता। Answer, according to the writer, writer के अनुसार the, the camel is still a very lazy animal, अभी भी जो कैमल है वो बहुत आलसी आ-, जानवर है। That is unwilling to work, जो अभी भी कार्य न-, करना पसंद नहीं करता है, उसे मजबूरी में कार्य करना पड़ता है। After he got the hump, इस हम्प के बाद जब इसके ये कुबड़ उसके पीठ पर आ गया था, the जिन आस्क्ड हिम, जिन ने कहा उसको, टू गो आउट द डेजर्ट, रेगिस्तान से बाहर जाने के लिए, to help the other three animals, जो तीसरे जो तीन एनिमल्स थे उनकी मदद करने के लिए कहा जाइए और आप उनकी मदद कीजिए। इट सीम्स दैट, ये लगता है, that the camel still did not behave himself, अभी भी उसने व्यवहार करना नहीं सीखा है अच्छी तरीके से, एंड वर्कड लेजिली, और अभी भी वो आल, आलस्य से कार्य करता है, इन द डेजर्ट, रेगिस्तान में। It is for this reason, यही रीजन था, that he was still unable to complete the pending work, वो अभी भी अपना पेंडिंग वर्क नहीं कर पाया। यही रीजन था, वो आलसी था और अभी भी वो अपना वो पेंडिंग वर्क की भरपाई नहीं कर पाया। दोज थ्री मिस्ड डे, जो उसने तीन दिन मिस कर दिए थे, तीन दिन में उस कार्य को स्किप कर दिया था। एंड ही कंटिन्यूड, और लगातार carrying the hump and living in a desert, अभी भी वो अपनी पीठ पर हम्प लिए घूमता रहता है, and living in the desert, और उस रेगिस्तान में रहता है। Dear students, these are your important questions. Hoping that you got it in a better way. Have a nice day. Thank you very much.